Hi guys, welcome back to our channel. I'm Raina and Renuka won't be able to join us in this tutorial because she is preparing for her exam. तो जल्दी से क्विकली अपने चलते हैं टॉपिक पे। आज हम सीखने वाले हैं कि आप अपनी पिक्चर में से कैसे अनवांटेड चीज़ों को रिमूव कर सकते हैं। कई बार ऐसा होता है कि हम फोटो लेते हैं और पीछे से लोग आ जाते हैं या कोई ऐसी अनवांटेड चीज़ आती है जो आपको नहीं चाहिए और डिस्टर्ब कर रही है आपकी पिक्चर को और पूरा फोकस आपकी फ़ोटो पे नहीं हो पाता। तो आज हम वही सीखने वाले हैं। तो सीखने से पहले don't forget to subscribe this channel and like this video and don't forget to share it जिनको इसकी ज़रूरत है। And if you guys are interested in photo and video editing तो उसका प्लेलिस्ट हमारे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, प्लीज चेक देम आउट। तो मैं अब आपको कुछ एग्जाम्पल देने वाली हूँ जिन पिक्चर्स को मैं एडिट करने वाला है। ये रहा, and we gonna turn it like this. तो ज़रा टाइम वेस्ट ना करते हुए चलते हैं अपने tutorial पर। आ, आ, editing स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा रिमाइंडर, अगर आप गिव अवे में इंटरेस्टेड है तो आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हम बहुत ही जल्दी एक नए गिव अवे के साथ आने वाले हैं, सो ऑल द बेस्ट। तो चलते हैं। तो स्क्रीन पे जो आप अभी देख रहे हैं, अगर आपने नोटिस किया होगा तो इनमें सारे ऑब्जेक्ट काफ़ी छोटे हैं, उनमें ऑब्जेक्ट्स रिमूव करने वाली हूँ, जिससे आपकी पिक्चर और फ्लॉलेस हो जाएगी और सारा फोकस आपकी पिक्चर का आप पर होगा। एक पॉइंट और मैं क्लियर कर दूं आपको, अगर आप ट्राई करते हैं किसी बड़े ऑब्जेक्ट को रिमूव करने की तो इससे आपको फिनिशिंग नहीं मिलेगी उतनी अच्छी, उसमें डिफरेंट टाइप की editing होती है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं उस editing को सीखने के लिए तो प्लीज़ कमेंट डाउन। और अब चलते हैं अपनी editing स्क्रीन पर। आज हम ऑब्जेक्ट रिमूव editing के लिए स्नैपसीड ऐप का यूज़ करने वाले हैं। स्नैपसीड पे आपको क्लिक करना है प्लस के साइन पे। तो सबसे पहले मैं आपको वो फ़ोटो दिखा रही हूँ कि अगर आप कुछ इस टाइप की फ़ोटो में ट्राई करेंगे इस एडिट को करना तो आपको किस टाइप का रिजल्ट मिलेगा। सपोज़ मेरी सपोज़ मेरी ये पिक्चर है और मुझे रिमूव करना है इस लैम्प को, तो मैं सीधा आपको editing के थ्रू जाके दिखाती हूँ आपको कैसा लगेगा। ये पिक्चर मेरी आफ्टर editing की है, तो मैं आपको डिफरेंस दिखा रही हूँ कि अगर आप कोई बड़े ऑब्जेक्ट को और किस टाइप के पैटर्न को एडिट करेंगे तो आपको क्या डिफिकल्टी फेस होगी। सपोज़ मैंने जूम किया, जो ग्रीन कलर है वो क्लैरिटी से नहीं आ रहा है, वो इसलिए है क्योंकि पहले ग्रीन है, फिर डार्क ग्रीन है, फिर नॉर्मल ग्रीन, और लैम्प का कलर जो है ब्लैक है, इसकी वजह से कलर कॉम्बिनेशन सही से नहीं आ रहा। तो आपको ये भी ध्यान रखना है कि जब भी आप एडिट करें किसी भी पिक्चर को तो आपको उसका पैटर्न ध्यान रखना है, इस चीज़ को आपको रिमूव करना है, उसकी सराउंडिंग उसके सेम पैटर्न में होनी चाहिए। तो हम चलते हैं अपनी पिक्चर एडिट करने। अगेन मैं स्नैपसीड ओपन करूँगी, प्लस के साइन पे जाऊँगी, अपनी फ़ोटो चूज़ करनी है, सिलेक्ट। तो ये पिक्चर है जो आज हम एडिट करने वाले हैं। मेरी ओवरऑल पिक्चर अच्छी है, पर जो पीछे क्राउड है मुझे चाहिए वो रिमूव हो जाए या कम से कम हो जाए कि सारी पिक्चर का टेंशन मेरी फ़ोटो पे रहे। तो लेट्स स्टार्ट आवर editing. आपको टूल्स पर जाना है, हीलिंग्स पे जाना है और आपको ध्यान रखना है कि editing करते टाइम आप अपनी पिक्चर को जूम इन करके रखें कि आप क्लैरिटी से उसे कर पाएँ। अगर आप जूम आउट करके रखेंगे तो उसका रिजल्ट अच्छा तरह से नहीं आएगा। तो मैं कर लेती हूँ, पिक्चर को जूम कर लेती हूँ, अपने स्क्रीन पे दो फिंगर को रख के आउटसाइड स्ट्रेच कर लेते हैं। तो ये हो गई हमारी जूम। तो सबसे पहले मैं इनको क्लियर कर लेती हूँ। तो आपको स्क्रीन पे टच करना है और इसी पे ड्रॉ करना है।
इस रेड का मतलब ये है कि जहाँ पे हमारा इफेक्ट यूज़ हो रहा है, जैसे ही आप स्क्रीन से हाथ हटाएंगे वो गायब हो जाएगा। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि आप जब भी ऑब्जेक्ट को रिमूव करते हो तो वो उसकी सराउंडिंग, जो उसके आसपास की चीज़ें हैं, वो उससे खुद को रिप्लेस कर लेता है। तो जल्दी से बाकी ऑब्जेक्ट को रिमूव करते हैं और फाइनल लुक देखते हैं इसका। तो मैंने पिक्चर को जूम आउट कर लिया है और आप अभी डिफरेंस देख सकते हैं कितना डिफरेंस आ चुका है। ऐसा लग रहा है इस पिक्चर में सिर्फ मैं हूँ। और अगर आप चाहते हैं कि इस पर थोड़ा सा ब्राइटनेस आए, थोड़ी और एडिट हो जाए, तो उसके लिए आपको जाना है टूल्स पे, ट्यून इमेज, फर्स्ट ऑप्शन पे। यहाँ पे आप थोड़ा कंट्रास्ट बढ़ा सकते हैं इसका। आपको स्क्रीन पे क्लिक करना है, राइट साइड ट्रैक करना है, तो ये स्क्रीन आपकी उतनी कंट्रास्ट बढ़ती चली जाएगी। तो मुझे चाहिए मेरा इतने, यहाँ पे ज़्यादा पेल हो रहा है, ओके, इतना सा कंट्रास्ट अच्छा लग रहा है। दोबारा इस ऑप्शन पे क्लिक करना है और आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। आप हाईलाइट कर सकते हैं, वार्म इफेक्ट दे सकते हैं। मैं थोड़ा हाईलाइट भी कर देती हूँ। स्क्रीन पर टैप किया, राइट टाइम ट्रैक किया, ओके, मैं इसे ओके कर देती हूँ। और आप इसमें अपने स्किन टोन को भी डिफरेंट कर सकते हैं। और टूल्स पे आपको जाना है, दोबारा पोर्ट्रेट पे जाना है। यहाँ पे कई सारे फिल्टर हैं, आप फिल्टर यूज़ कर सकते हैं, पर हमें जाना है फर्स्ट ऑप्शन पे। यहाँ पे आप अपनी स्किन टोन को चेंज कर सकते हैं। आप you can be pale, fair, medium और डार्क। मैं अपना नॉर्मल कलर प्रेफर करती हूँ तो मैं जाऊँगी नन पे, ओके। तो this is the my final picture. और अब आपको जाना है कि आपने कौन-कौन सी editing करी है इस पिक्चर। राइट साइड से थर्ड ऑप्शन पे जाना है, व्यू एडिट्स पे जाना है और यहाँ पे आपने जितने भी फिल्टर यूज़ करे हैं आपको यहाँ पे सारे दिख जाएंगे। जैसे फर्स्ट मेरा ओरिजिनल ये था, उसके बाद मैंने उसको रिमूव किया है, देन मैंने ट्यून किया है, थोड़ी हाईलाइट बढ़ाई है, उसके बाद मैंने अपने फेस ट्यून को दोबारा इसको थोड़ा और हाईलाइट किया है, देन लास्ट में मैंने अपने पोर्ट्रेट में गई थी। आप खुद देख सकते हैं कितना डिफरेंस है। मैं आपको जूम इन करके दिखा देती हूँ एक बारी। So this is the magic of editing. तो इसको हम कर लेते हैं जूम आउट, बैक, एंड इसको आप कर लेते हैं एक्सपोर्ट एंड सेव। तो ये आपकी editing हो चुकी है, आपके सारी अनवांटेड चीज़ें हट चुकी हैं। लास्टली प्लीज़ हमें इंस्टाग्राम पर टैग करना मत भूलना अगर आप कोई हमारे tutorial देख के वीडियो photo editing को सीखते हैं तो। Thank you.